Everyone welcome back to my channel Rachna Palak channel. So कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मैं भी ठीक हूँ। गुड मॉर्निंग। और अभी बज रहे हैं साढ़े दस और मैं अभी मैं थोड़ी देर के लिए बाहर जाना है मुझे, तो मैं रेडी हो गई हूँ और बच्चों के लिए लेके नहीं जाऊँगी, मैं अकेली जाऊँगी अभी तो बाहर, क्योंकि ना बाहर ले जाना बच्चों को मुझे ठीक नहीं लग रहा है, इसलिए मैं बच्चों को लेके नहीं जाऊँगी, बच्चों को घर पे छोड़ जाऊँगी। और मैं थोड़ी देर थोड़ी देर के लिए जा रही हूँ, कुछ सामान ख़रीदना है इसलिए मैं बाहर जा रही हूँ। और मैंने सोचा चलो ब्लॉग को स्टार्ट कर देते हैं, नहीं तो फिर ब्लॉग नहीं बन पाएगा। और धूप इतनी तेज़ हो रही है ना, बहुत तेज़, तो वहाँ से आऊँगी ना तो बंदरिया बन जाऊँगी पूरी। <laughs> तो इसलिए मैंने सोचा चलो अभी थोड़ा सा जब मेकअप कर लिया है तो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं, है ना। और इसके बाद में वहाँ से आएंगे तो फिर देखते हैं क्या करने वाले हैं। अभी तो कोई, और वैसे सुबह के जो सारे काम होते हैं वो मेरे हो चुके हैं, तो अभी कुछ रिकॉर्ड करने के लिए नहीं है, लेकिन हाँ जो भी करेंगे आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलो अभी मैं बाहर जा रही हूँ, फिर मैं आके आप लोगों से बात करूँगी, है ना। तो और मैं वहाँ पे रिकॉर्ड कुछ भी नहीं करूँगी क्योंकि मैं खुद ही जा रही हूँ ना, और अकेली जाऊँगी और मोबाइल खुद पकड़ूँगी, कैसे रिकॉर्ड करूँगी, इसलिए मैं कुछ नहीं करने वाली वहाँ पर बाहर। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा है। और मैं जब भी इंस्टाग्राम का बोलती हूँ ना, मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं जब भी बोलती हूँ कि मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर देना, इंस्टाग्राम की आईडी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और मैं डालना ही भूल जाती हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आईडी ही नहीं डालती हूँ, मैं भूल ही जाती हूँ जब जब भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। और पता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आईडी डालती ही नहीं हूँ, तो मुझे मेरी ही फ्रेंड ने बोला डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आईडी तो डाल दो, कैसे फॉलो करें। और ये देखो ये आ गए, तो मुझे ना मैं भूल जाती हूँ, सब कुछ लिख दूँगी लेकिन जब टाइटल और डिस्क्रिप्शन वगैरह लिखूँगी ना तो मैं आईडी डालना ही भूल जाती हूँ। तो अब मैं ऐसा नहीं करूँगी, ध्यान से करूँगी कोई भी काम करूँगी तो। तो चलो अभी मैं बाहर जा रही हूँ, फिर बाहर वहाँ से आ जाऊँगी, फिर मैं आप लोगों से बात करूँगी। इतनी मस्ती करता है ना, इतनी मस्ती क्या बताऊँ यार, बहुत ज़्यादा। अब पता है वहाँ पे सब्जी रोटी रखी हुई थी, खुद ही ने खाया है खाना, और इसके बाद मैं वहाँ पे रखी हुई थी ना, तो फैला के पैर मार के चला गया, पूरा गंदा कर दिया। अब मुझे इसे साफ करना पड़ेगा, फिर मैं बाहर जाऊँगी। ऐसे काम होते हैं मेरे। चलो फिर मिलती हूँ आप लोगों से, बाय। तो आज मैं आप लोगों के साथ कोफ्ता की सब्ज़ी की recipi शेयर करूंगी। तो है ना, मैंने अभी तक कोफ्ता की सब्ज़ी की जो recipi है ना वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं की हुई थी, तो मैंने कहा चलो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और इस सुबह की क्लिप है, सुबह मैंने खाना बनाया था ना तब की, तो मैंने recipi रिकॉर्ड कर ली थी और जो सुबह का काम था ना वो सब मैंने कर लिया था। Welcome आप लोगों का बाद में किया था। तो चलिए फिर अब है ना recipi को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लौकी को कद्दूकस कर लिया था, है ना, और इसके बाद उसमें बेसन मिला लिया था, थोड़ा सा जीरा पाउडर जो भुना हुआ जीरा होता है ना वो मिला लिया था, थोड़ा सा नमक डाल लिया था और इसके बाद में बस अच्छे से जैसे पकौड़ी का घोल बनाते ना, वैसे घोल बना लिया था। और लौकी में वैसे भी पानी निकलता है ना तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है, बेसन ऐसे ही मिलाओ ना तो मिल जाता है। और इसके बाद में जैसे पकौड़ियाँ बनाते ना, बिल्कुल वैसे ही बनानी थी। और ज़्यादा बड़े बड़ी नहीं बनानी थी, बस छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े भी नहीं, ज़्यादा छोटे भी नहीं। जैसे हम पकौड़ी बनाते हैं ना कढ़ी में डालने के लिए, बिल्कुल वैसे ही, उससे थोड़ी सी बड़ी। तो यहाँ पर मैंने ये कोफ्ता डाल दिए हैं, जैसे भजिए बनाते हैं ना तो वैसे ही। और बस अब एक साइड से पक गए हैं तो मैंने इनको पलट दिया है और दोनों साइड से अच्छे से पका लेना, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बनने में, बहुत जल्दी बन जाते हैं। बस क्या है ना, तैयारी करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखिए कोफ्ता अच्छे से सिक चुके हैं तो मैंने इनको निकाल लिया। ये सिक गए हैं तो फिर इनको निकाल लिया है मैंने और अब मैं सारे कोफ्ता ऐसे ही बना लूँगी। और बस जो तेल बचा हुआ था ना उसी में मैं अब इसकी सब्ज़ी भी बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है जीरा और इसके बाद में डाल दिया है लहसुन, अदरक और प्याज का पेस्ट। तो मैं एक साथ ही पीस लेती हूँ, लहसुन अदरक अलग अलग नहीं पीसती हूँ, प्याज में ही पीस लेती हूँ। तो वो डाल दिया है और इसके बाद में बस अब इसको चलाते जाना है। जब ये ब्राउन हो जाए, अच्छे से सिक जाए प्याज, तो फिर इसके बाद में डालनी है, डालना है मसाला। तो ये देखिए प्याज अच्छे से भुन रही है और तब तक यहाँ पर मैं कट कर लेती हूँ टमाटर, क्योंकि इसको भी मैं पीसूँगी ग्रेवी के लिए थोड़ा सा। और क्योंकि कोफ्ता अकेले की बनाऊँ ना तो फिर अच्छी नहीं लगती, तो टमाटर भी डालती हूँ मैं। और ये देखिए यहाँ पे प्याज भुन गई थी तो मैंने डाल दिया है मसाला। मसाले में था हल्दी, मिर्ची, धनिया, थोड़ा सा पिसा हुआ जीरा, थोड़ा सा गरम मसाला, ये सब मैंने डाल दिया है। बस इसके बाद जब वो तेल छोड़ने लगे मसाला तो फिर मैंने डाल दिया है टमाटर और इसको भी अच्छे से ना चलाते जाना है, थोड़ी देर पकाना भी है, नहीं तो फिर कच्चेपन का वो जैसे कच्चा कच्चा सा नहीं लगता टमाटर, उसका स्वाद आता है इसलिए। और यहाँ पे मैंने आधा ग्लास पानी डाल लिया है, तो क्योंकि जिसमें मैंने ये टमाटर पीसे हुए थे ना तो वही पानी मैं अभी इसमें ऐड भी कर दूँगी, अलग से पानी नहीं डालूँगी। और पानी भी मुझे ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही डालना है, क्योंकि हम दो जन हैं ना, तो दो जन के लिए इतनी सब्ज़ी बहुत सारी हो जाती है और बच भी जाती है। तो जब अच्छे से टमाटर पक गए ना तो फिर मैंने इसमें आधा गिलास पानी डाल दिया है। बस इसको अच्छे से पकाना है। अभी जब ये आधा सा पक जाएगा ना तब फिर इसमें डालेंगे कोफ्ता। पहले से कोफ्ता नहीं डालते हैं, नहीं तो फिर क्या होता है ना वो उसी में घुल जाते हैं पूरे। तो ये देखिए मैंने इतने कोफ्ता इसमें डाल दिए हैं, थोड़े से बच्चों ने खा लिए थे और थोड़े से मैंने आधे से इसमें डाल दिए थे। और बस इसमें नमक ऐड कर देना है और अच्छे से पका लेना है, है ना। बस इसको ढक कर रख देंगे, पक जाएगी सब्ज़ी। और तब तक मैंने यहाँ पे आटा भी पहले लगा के रख दिया था। और सब्ज़ी बनाते हैं ना तो पानी आनी नहीं गिर जाता है यहाँ पे तो मैं साफ़ भी कर लूँगी तुरंत। और फिर किच किच वहीं पे सब काम करो और खाना भी बनाओ तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता है ज़रा। इसलिए सबको ही अच्छा नहीं लगता है, मुझे ही क्या सभी को अच्छा नहीं लगता होगा। तो मैं यहाँ पे पहले साफ़ कर लेती हूँ, फिर बनाती हूँ रोटियाँ। और रोटियाँ कुछ ज़्यादा लग रही हैं ना तो ये दिन भर के लिए रोटियाँ हैं। ऐसी ही मतलब टिफ़िन के लिए भी, बच्चों के लिए भी, और मैं भी सुबह ही बना लेती हूँ, मैं बार बार खाना नहीं बनाती हूँ। तो ये सब के लिए मैंने यहाँ पे इतनी सारी रोटियाँ बना ली और एक साइड सब्ज़ी बन रही है, एक साइड रोटी बन रही है। और फिर पता है यहाँ पे इतनी ज़्यादा परेशान करती है ना लाइट हद से ज़्यादा तो मुझे थोड़ा ऐसा लगता है कि जल्दी बना लो, फ्री हो जाओ, नहीं तो फिर लाइट का कोई भरोसा नहीं रहता है। और जब भी मैं रिकॉर्डिंग करती हूँ ना, जैसे रेसिपी रिकॉर्ड कर रही हूँ या कुछ भी तो लाइट बिल्कुल ज़रूर जाएगी, मुझे पता रहता है कि हाँ अब लाइट जाने वाली है। तो चलिए पहले फिर रोटी बना लेते हैं, सब्ज़ी बना लेते हैं। आ जाओ आप लोग भी गरम गरम रोटियाँ खाने के लिए, सब्ज़ी खाने के लिए आ जाओ, है ना।
सो फैमिली अभी बज रहे हैं रात के आठ और लाइट आज ना दो बजे से गई हुई थी तो अभी आई हुई है। फिर इसके बाद मैंने वीडियो रिकॉर्ड बिल्कुल भी नहीं कर पाई क्योंकि जब लाइट नहीं थी तो वीडियो कहाँ से रिकॉर्ड कर लूँ, क्योंकि अंधेरा ही अंधेरा रहता है ना इसलिए। और <laughs> मोबाइल भी बिल्कुल डिस्चार्ज था, बिल्कुल ही बैटरी नहीं थी मोबाइल में भी। और दो बजे से लाइट गई ना इतनी तेज़ तो गर्मी लग रही थी और फिर बाद में बारिश भी हो गई तो ठंडा मौसम हो गया था। वैसे तो इतनी तेज़ हवा चल रही थी, क्या बताऊँ। वीडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ और मैं अभी खाना बना के फ्री हो गई हूँ, रात का खाना भी बन गया है मेरा। अब सोच लो मैंने कब रेसिपी शेयर की थी आप लोगों के साथ में और इसके बाद में अब मैं रात में मिल रही हूँ आप लोगों से। हमारे यहाँ पे क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा लाइट परेशान करती है, हद से ज़्यादा लाइट जाती है, यहाँ पर कटती रहती है। और ऐसे नहीं है कि पाँच मिनट के लिए कट रही ना कभी कभी तो दो दो तीन तीन घंटे के लिए भी कट जाती है। और रात में जब कट जाती है ना तो इतना परेशान होना पड़ता है, बहुत ज़्यादा मच्छर अलग काटते हैं, गर्मी अलग लगती है, क्या बताऊँ यार, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो इसकी वजह से फिर वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई। और अभी मैंने खाना भी बना लिया, फ्री भी हो गई। बाबू अभी नहीं आए हैं तो अब आएँगे थोड़ी देर से। अभी कॉल आया था, वो नौ बजे तक आएँगे और वैसे भी नौ बजे आते हैं वो। तो अभी चलिए पहले बच्चों को मैं खाना खिला देती हूँ, क्योंकि बच्चों को खाना खाना है, फिर इसके बाद मैं आप लोगों से मिलूँगी, है ना। और मेरा भी, मुझे भी भूख लगी है, लेकिन अभी बाबू आए नहीं है ना तो क्या बताऊँ, जब वो आ जाएँगे तब खाऊँगी मैं। तो अभी चलो पहले बच्चों को खिला देती हूँ, फिर मैं आप लोगों से बात करती हूँ, फिर मिलती हूँ। और आज का वीडियो ना बिल्कुल मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि मैं डालूँ या नहीं डालूँ, बट डाल दूँगी, क्योंकि आज कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई मैं लाइट की वजह से, है ना। तो चलो फिर अभी मिलती हैं आप लोगों से।
गुड मॉर्निंग फैमिली और रात में फिर मैंने वीडियो का एंड नहीं किया क्योंकि लाइट बहुत परेशान कर रही थी, बारिश बहुत तेज़ हो रही थी, इसलिए वीडियो का एंड नहीं हुआ। और आज मैं जब सुबह एडिटिंग कर रही थी ना वीडियो की तो मैंने देखा कि वीडियो तो एंड हुआ ही नहीं। तो चलो फिर वीडियो का एंड कर देते हैं। और अब भी पता है, सारा काम मैंने कर लिया है, लेकिन अभी नहाया नहीं है तो <laughs> बस अब मैं नहाऊंगी, वीडियो एडिट कर दूँ, फिर इसके बाद में इसको अपलोड करना है। और तो चलिए इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसे लगा है। तो bye bye, love you all, take care.